प्रागत बंदिन, आज हम कक्षवार्वी आरो भाग दो के गद्ध खंड को पढ़ेगी और समझेंगे। चलिए आए बगते हैं गद्ध खंड को जैसे कि आँ देख रहे हैं कि यह है गद्ध खंड और काले मेखा पानेगे। गद्ध रशना धर्वीर भार्तिजी के जीवन पर्चे को पढ़ेगे और समझेंगे। सबसे पहले हैं काले मेखा पानेगे। धर्वीर भार्तिजी प्लेखर पर्चे जन 25 दिसमब 1926 को इलावार उत्तर प्रदेश में वरका। इनके पिता चेरंजी की डाल बर्मा और माता चंदा रेवी की। शिक्षा इनके शिक्षा इलावार रिशिद्याले से अमें दी प्रद्धी प्राक्तिकी और प्रारम्भिक शिक्षा इलावार के बी ए बी काले से प्राक्तिकी। ब्यक्तित्रों आजादी के बाद के साहित्तितारों में इनका विशिशत्तार हैं, ये मूल रूप से ब्यक्ति, स्वातांत्र मान के संकट एवं को मानी, चेत्ना के रश्ना थार। बुनाओं का देवता, सुरत का साथ का भुड़ा पन्याज, बंदगली का आठी मकान, कहानी संग्रे, ठंडा लोगा, कानुप्रिया, साथ गीत वर्ष का विसंग्रे, अंधायों गीती नार्टे। थेले बर भाले मानों मूल्य और साहित कहानी अंधाली निवन संग्रे। भाषा के विशेस्ता है, गत लिखन में सहजिता और आत्मी का है, बड़ी-बड़ी बात को बात की शेली में कहते में, अपनी भाषा में परिनार्जे खड़ी बोली का प्रियोग यह है। भावात्मक, समिक्षात्मक, वर्णात्मक शेलीयों का प्रियोग करती। समाजे के वो मनवय ज्यानिक समस्या हैं, इनकी रचनाओं में जीवन रूप से दिखाई पड़ी। चाहित में स्थान, पाध्मशिरी, ब्यास सम्माण एवं साहित के कई अन्यराष्टी पुस्कार, ब्यास सम्मीत नाटक, अकादमी पुस्कार से रूस्तित या बयाखे। चेले, आगी बढ़ते हैं। यह है पाट का साराज। क्या है पाट का साराज। काली मेखा पाली दे के मार्धन से लेकत ने वर्णन किया। यह है कि ग्रेश्मी नितू के वर्षा असाड का आढ़ा मन्या बीद जाने पर भी वर्षा का नामू निशान नहीं है। अतरह ताली मेखा को बुलाकर वर्षा कराने के लोग प्रश्वित अंधिमिश्वास के पहत गाओं के इन लड़कों की मंडली को इंदर सेना या मैढर मंडली कहा जाता है। यह मंडली आस्मान के बादलों की पोड़ देखते हुए संविस्वर में गाते क्या राते हैं। काले मेखा पानी दे गधरी पूटी बैल प्यासा पानी दे गुरदानी दे काले मेखा पानी। चप और पुएं तलाव सब सुद्धें, नलों में भी पानी कम आता है, जानबर क्या से मरने लगे है, भूमी की मिल्टी सुखर, क्या हो गई है तथर हो गई है, जमी भटने लगे है, राम चलते, डू से लोग गिर रहे हैं, ऐसे मेह गाओं भी मन्लाओं गारा, इंदर सेना पल्मुश्कल से खटा, किये गए पानी को, पुड़िलना लेहाँ को बिल्कुल पसंद नहीं आता, लेकर जनुसा, इस तरह तो पानी की क्या है, भरवादी ही होती है, इसे ले क्या कहते हैं, अंदविश्वास मानते हैं, क्या मानते हैं, अंदविश्वास, देश का पिछ बच्पन के संस्कार कैसे थे आरे समाजी हैं, और बड़तमान में विलिक कुमार, तुधार सभा के बोकु मंत्री हैं, अगर ऐसे अंदविश्वास मान को कतैस लिकार नहीं कर पा रहते, लेकर की माने, लेकर की माहा से बढ़ उमरी की रिष्टे की जीजी, इस अंदविश प्रथा के पक्ष में अपनी तर्देदीने। क्या देती हैं अपनी तर्देदीने। लेखर को भी पूजा पाट गरने को प्रिवित करती है। जिस लोए कुण्य प्राफ्ट लेखर ना चारते हो भी जीजी की खातित सब करते थी। बुढ़ापे से कमजोर हाथ-पाउं के बावजूर जीजी दूर से लाए बाल्टी भर पानी इंदर सेना पर डालती है। तो लेखर क्या होते हैं नाराज हो जाते हैं। और जीजी दूराण दिये गए लेख्यू और मठरी नहीं आती। तब जीजी इस अंत विश्वास के संदर में विस्कार से तरफ लेते हुए करती है। जिसे तुम अपनी पानी की बरवादी कह रहे हो। बास्ता हो रही है इंदर देव को पानी का अनुन है। जो चीज मनुष्य पाना चाहता है उसे पहले देगा। नहीं तो पाएला कैसे रिश्योनियोने दान कोूच्या इस अंयतर लेका। कि प्रतिकलिया होती है कि जब वो भूंद-भूंद पानी के लिए तरस रहे हो। तब पानी की चड़ने लगा। त्याग की बात समझाते हुए जी जी कहती है कि लाखों परुण उपे मेंसे दो-चार उपे किसी को मालूप दे दिये जाये तो और त्याग नहीं होता। त्याग क्या होता है कि जो ची आपके पास सीवित मात्रा में हो उसकी जरुवत दूसरे को है और तुम्हें लिए तब दिया जाने वादा दान स्वेश्ट होता है। यही त्याग होता है जिसका पल अच्छा मिलता है प्रकार हम हेतों में पसल उगाने से पहले थे को में 5-6 से अनाज ऐसे ही पेख देते हैं। तब ही डहला हाती पसल प्राक्त होती है। यही आदमी का आचरन होता है। जिसके सबका आचरन गनता है यथा राजा तथा प्रजाही गाहिजी भी कहते थे। लेखा पिचार करता है कि 50 वर्ष में से ये बाते मन में दर्ज हैं। 50 वर्ष से जो बाते हैं हमारे मन में क्याने दर्ज हैं। आज हम देश के लिए क्या करते हैं। मागें हर छेत्र में लेकिन दान का नाम निशा नहीं स्वात एक मात्र लाश है। भष्टाचार की बाते करते हैं। लेकिन कभी नहीं चाचा कि हम भी उस भष्टाचार के अंग बनते जारें। काली में घ्राप उपरते ही बर्शा भी पिर भी गभरी फूटी की फूटी रह जाते। बैल प्यासे रह जाते। आखिर कभ बदलेंगी यह स्थिती। आगे पढ़ते हैं। यहां पर महात्रपूर गध्यांशों की व्याक्या दी गई है। जैसे कि आप सब जानते हैं कि अभी मैंने इस पार्ट के कादुशार है। उसको आपको पढ़ाया समझाया उसी से समंधित एक आत्यपूर गध्यांश की ब्याक्या है जो प्रिक्षाओं में उच्छे जाते हैं चलिए आप पहला जो गध्यांश है वर्द है कि उन लोगों के दो नाम थी एक फार इंदर सेना और या मैंडर मंडरी बिल्कुल एक दूसरे के जो लोग उनके सरी उनकी छल्पू उनके शोर सरा में और उनके काड़ गली में होने वाले की चड़कानों से चुटते थे वे उन्हें कहते थे कि यह क्या है मैं आहत मंडरी उनकी अगवानी गलियों से पोती थी वे होते थे दस बारों वरस से सोलह अठारे वरस के लड़की चामला रूप उनका और सिर्फ एक जांदिया यह तरहीं कभी सिर्फ लगों थी एक जगए खटे होते थे पहरा जैकान सब्लोग साफ्रान होताते थे इस्त्रियां और लड़कियां सज्जे वार्जे से जहांतने लाती थी और यहां विचित्र जो टोली है वह चलती कुट्टी संवे कुकार लगाती थी काले बीहा पानी चंदर प्रस्तु घंध्यां इसमारी पार्टु तर्ट आरों के प्रसि नहीं परस्ता तो इसके लिए इतना सेना की मुख में गाओं के 10-12 वर्ष से 16-18 वर्ष के जो सावरे लड़के हैं वह एक जबने खटा होगा जयकारा लगाते थे और सभी एक सवर में पानी वर्साने के लिए काले बादनों से भुखार लगाते थी चलते पड़ते हैं ब्याथ्या समस्ते हैं दश दश बार वर्ष से 16-18 वर्ष के लड़के एक मंडली के रूप में एकत्र होते हैं और उन सब लड़कों का रह के ऐसा था पूरा जो शरी बस पही होता था शरीप पर पोमल जा गया है तो भी लगोती होती थी इस मंडली को वहां के लोग क्या कर देए हिंदर सेना या मेंड़क मंडली के नाम से बुकार दे थी बेबार अपने इंद्र देवता की सेना मानकर इंदर से जो इंदर से नाम की नाम से संबोधर किया जादा था इसके रिपीट मैंधर मडली भी कहते थे क्योंकि उनका जो सवीर मतर्ब हो थे कप्ड़े में पहने होते थे जिस प्रकार मैंधर जल वार प्रदीवर कुझाब प्रकार जो बालते उनका भी जो समुता वो उच्छाय को सोर ओल है ना करते गलियों में गुनता था लोगों के रहा उनका पानी फेगने से गलियों में तीचड़ हो जाता था और इस कारण से उनकी जो तुल्ला में और किसे लोग करते से मैंध़क से करते हुए उनको मैंध़क मंदली के मतलब देखे देते हैं वे सब बालगे किस्तान परेलाते तो पर बोल गंदम विया ती जय कर नारा सामुरिक सवर्ड से लगाते थी वैसे जन्सम्भ हो जाता क्योंकि गलियों में उनके दौरा क्या होता था पीचर के कारण लोग उनसे क्या होते थे चिड़ते थे उन्हें का दूसरी ओर जो इस्त्रियां या जो लडितियां होते थी वह आपने घुनों के चर्जे या वार्जे से जहांते लगती और इस प्रकार मालग जो हैं मेंदम की तरफ उदर्बते हुए आगे बढ़ते सामुरिक काल लगाते गाले में इन्हा पानी दे इस प्रकार पानी की दूसरी आगे पढ़ते हैं गुशेष तानर बोल चाल की खड़ी बोली का इना प्रयोग है लोग प्रस्केत विश्वास का साथा चित प्रस्तुतिया गया है और जो बैड़कर ली शो शरावे जैसे सवाजिक शब्दों का इना प्रयोग हुआ है और चदे वांदे और नं अग्यान शहर में सच्वों जैसे दिन पोते जब गली महला गाउं शहर हर जहर है लोग गर्वी में घुन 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 का ट्राहिमा कर रहने थे जैसे दस्तपा बीतर असान का पहला पक्वारा भी चुगा हुआ होता पर छटी पर कहीं बादल के देख भी नहीं देखी थी वे सुखने लगते नलों में एक तो बुस्त कम पानी आता और आता नहीं तो आधी रात ओं भी मानों फोल का हुआ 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 है शहरों की तुलिला में गाओं में और भी हालात जो उसकी जो हालात की आगुकरती खालाती बहुत खालाती जहां जुताई होनी चाहिए वहां पेतों की बिट्पी स्थू प्रकत्तर हुदा थी फिर उसमें पपड़ी पढ़कर जमीन खटने लगती नूमन सी की चलते चलते आदमी आधे रास्ते में लूं आकर घिर पढ़ती अंदर जैसे की बताया में पूरवर पर प्रसंद लेकर गर्मी के उन दिनों की इस को साकार करता हुआ कहता है कि जेट के तब तिक दस दिलियों और असार के पंदर दिन भी जाने के बाद भी अकाश में बारिश के कोई असार नहीं दिख रही जिसके कारण शर्यों की अपिक्षा गाउं की हलत जादा खराब है कि व्याथ्या लेखा अपनी कि शोवर अबस्था कि दिनों को यान कतों क्योति है कि जेट खास के तब दर दिन भीत दे यहां तक तक आचार माल की गंदर दिन भीत दे इन दिनों हर्गली हर्मोन लगाओं तो यह शहरू सब चिलचलाण बाई तेज जड़मी सित्या है दूर शितिसका भी बादर तो क्या बादियों की रिखा दिखाए नहीं देगी थी यहां तक की गूप भी पानी सुख्या था चारों क्राहिमाम का स्वर्भुन रहां लोग रक्षा परो भगवाल से प्राथना कर रहे थे आफ यहां थे और नलों में पाणी काना मीडा देखिबंवा य हूं पर य ही अधिक पानी की कमई थी, क्योंकि गाओं में किसान रहते खेती गाड़ी करते हैं, और अपने में खेले कपने क्वशूब के लिए पानी की भताव शक्ता होती है, जो दिन खेतों की जुताई के दिन थे, उस समय खेतों की मिट्टी सूप रही थी, उंपर कप्डी जम रही थ अधिया, अधेज तकी होई लूप चल वई, जिसके कांट लोग व्याखुल उकरप्रती पर गिर्दने थी, शेज, सरखड़ी बोली का प्रेयोग है, गर्मी का साथा चित्र पस्तित है, वाके दीर यहाँ पर संपूर गध्याच तो बाक्तों बन गया है, शब्द गठम ग जैसा है, वे शूपने लगते हैं, गली, मुला, गाओ जैसे सवासिक पर शेजी का प्रेयोग है, और दस कपा करना पक्वारा जैसे आंजित, शब्द गभी प्रेयोग है, यह आगया है, चलिए, जोर, अब यह तीसा जो गध्यान से, यह आपको समझा रहे हूं, जोर निशान नहीं, ऐसे है, पूजा पाठ तखा विधान सब करके लोग, सब हार जाते, तब अंतिक उपाई के रुप में निकलती, यह इंदर सेना, और श्रा के बात्तों के स्वामी है इंदर, और यह जो इंदर है, इंदर की जो सेना है, जो इंदर की सेना टोली बाग कर, फ पानी के लिए, पानी की आशा, पर जैसे सारत, जीवन आगर ठिक लिया, चंदर, उलगर, प्रसंद, कसु प्यास के कारण बरने लगे, तन तो फिर ही वर्सात नहोने के कारण लोग, पानी के लिए, क्या करते, उजा पाठ तबने लिए, और बच्चु की इंदर सेना टोल वारियों उनसे सब टाटना करते हैं कि पुजा पाठ करते हों बच्चे भी टोली होना कर उनसे पानी मागनी दे चल पड़ी उनकी जो शैना है, जो टोली है, लेकर क्या ब्याक्ड़ा सबजी लेकर धरमिर भार्ती कीक है, कि वीशट दर्मी के कार्ण लोग ब्याकुल की, पशुपानी के भाव में मन में लगे, परंतु ना आस्मार में बादा राते और ना पानी वरस्ता, धार्मी को आसिकता वाले भारती पुझा पाट परके, कथा भाग बत परके धग गए, परंतु पानी नहीं बढ़ पता, जर से लिकर अठारे, चाल तरके लड़के इंदर स लोगों की तजहा पशनों की प्यास बुझा सेना बादनों को जोर-जोर से कुकारते हैं का ले भाख पानी यह पालर, अपनेको इंदरी सेना मांते में पिंद्र से ही जल मांते थे, लोगोंने द्वार पर आने पर पाड़ी से तार का देगे वे जमी कर पड़े, पानी वे जिसने लोगों की तझा की प्यास बुच जाए और सुखे खेटों की मिर्ति क्या हो जाए भीली हुए तो किसान जो ताइगा काम करें चारो पानी की अग्माव में इस हाफ मत्मस्री नाखार हो रहा था उसे देखकर ऐसी लगता था उनाल सुख़े पानी ही संसार था कहां भी जाता है कि जल भी जीवन है यह उक्ति पूर रूप से साथ तर पूरे है विशेश सरण गड़ी वोली का प्रयोग दुआ है अर्द विस्वाज में जन्मारस का विस्वाज रहा है दोल डगर पुजापार जैसे समास्तिक शहली का प्रयोग है तार जादा जैसे मुह आपको पढ़ाया समझाया आप इसको बहुत अच्छे से समझेंगे और इसके प्रश्मत्तर गुम्मार पढ़ेंगे और जानेंगे आगी की क्लास में तब तक आप इसको अपनी कॉफी में लिखियेगा और याद करें धन्यबाद बाद